इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा पावर स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में जैसे कि हमने मार्च से काफी सारे ब्रेकिंग न्यूज देखे, रिसेंट का न्यूज हमने देखा कि रिसर्जेंट पावर वेंचर ने एक्विजिशन किया एनआरएसएस में, जिसका कि 26% स्टेक टाटा पावर ऑन करती है। इससे पहले हमने 160 मेगावाट एसी सोलर प्रोजेक्ट जेटसर राजस्थान का न्यूज सुना था। इससे पहले हमने single largest solar tracking system का 300 मेगावाट सोलर प्लांट धोलेरा के अंदर का न्यूज सुना था। इससे पहले हमने कोस्टल गुजरात पावर का अप्रूवल मिला था एनसीएलटी से, उसकी न्यूज सुनी थी। और उससे पहले हमने इलेक्ट्रिक चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के मुंबई मेट्रोपॉलिटन सिटी के अंदर जो कोलैबोरेशन रुस्तमजी ग्रुप से हुआ था उसका सुना था। उससे पहले गुड़गांव का, का इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग को लेकर के, तो काफी सारे मल्टीपल पॉजिटिव न्यूज इस स्टॉक में हमने देखा है। जिस प्रकार से इस स्टॉक ने एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिया है, शानदार return within three to five days में इस स्टॉक के अंदर देखने को मिला है। शेयर खान ने इस स्टॉक का प्राइस लगभग 315 के आसपास का प्राइस दिया है, टारगेट प्राइस। और मैं पर्सनली श्योर हूं कि ये जो टारगेट प्राइस इसने दिया है विद इन आपको सेवन टू टेन डेज में श्योरली अचीव होते हुए दिखेगा। जब तक ये स्टॉक दो सौ बहत्तर के प्राइस को रिस्पेक्ट करती है, इस स्टॉक के अंदर एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आते हुए दिखेगा। और हमने इस स्टॉक को टेक्निकली देखा कि हाई वॉल्यूम ब्रेकआउट इस स्टॉक में दिखा है और ट्रिपल बॉटम प्राइस पैटर्न इस स्टॉक में दिख रहा है। जब तक ये stock 20 day simple moving average को ब्रेक नहीं करती है, सस्टेन करती है, तब तक व्यू पॉजिटिव रहेगा। आरएसआई इस स्टॉक में लगभग 65 के आसपास का इंडिकेट कर रहा है, जो जिसका इंडिकेशन है कि मोमेंटम पॉजिटिव रहने वाला है। तो पर्सनली मेरा टारगेट इस स्टॉक में 320 के आसपास का है, जब तक 270 के प्राइस के ऊपर ये सस्टेन करती है। स्टॉप लॉस दो सौ पैंसठ अड़सठ के आसपास के स्टॉप लॉस को फॉलो करें और श्योरली ये स्टॉक अगेन एक मोमेंटम दिखाने वाला है, तो अर्ली प्रॉफिट बुक करने की गलती बिल्कुल नहीं करे। अगर फ्रेश बाइंग करते हैं तो क्वांटिटी कम होनी चाहिए।